क्या क्या लक्षन दिखने हैं तुम्हें पैर में दर्द रहता है यह ग्रोथ कमी हो गई है बाल पतले होने शुरू हो गए हैं तल्वों में ज्यादा तर दर्द रहता है नींद ज्यादा आती है आपको भी यह सारे लक्षन दिख रहे हैं तो क्या आप प्रेगनेंट हो चलि ये सुडियो में जानेंगे अक्सर गर्वती महिलाओं को पहले दूसरे महीने में अचानक से बॉडी में इतना परिवर्तन देखके महिलाएं डर जाती हैं कई बार तो डेट मिस भी नहीं हुआ है उससे पहले ही बहुत सारे ऐसे परिवर्तन दिख रहे हैं और वो परिवर्तन क्या क्या हैं जैसे कि आपके पैरों में अत्याधिक दर्द कई बार महसूस हो रहा है पैरों में दर्द क्यूं होता है पहला तो कैलसियम की डेफिशेंसी के कारण हो रहा है यह आपके अंदर परियाप्त मातरा में कैलसियम नहीं है और अब कैलसियम की डेफिशेंसी यानि की उसकी कमी महसूस हो गई है आप और प्रेगनेंसी में कैलसियम परियाप्त मातरा मे रहना बच्चे की हड़ी ग्रोथ के लिए काफी ज़्यादा जरूरी होता है तब ही बच्चों की हड़ी मजबूत बनती है और अगर कैल्शियम भी कमी होगी तो आपके बॉडी से वो कैल्शियम खीचने लगेगा इस वज़ा से महिलाओं के कमर में दर्द पैड़ों में दर्द बोन वाले एरिया में अक्सर दर्द रहता है तो शुरुवात महिने से ही कैल्शियम की कमी आपको गई पैड़ों में दर्द होना शुरू हो गया ब्लड सर्कुलेशन के कारण भी पैड़ों में दर्द होता है उसके बाद नीन्द जादा आती है, ओवियस सी बात है कि अगर इंटर्नली ऐसी एक्टिविटीज, चेंजेज, एनर्जी की खपत होते रहेगी बेबी की ग्रोथ में, तो आप लेजी फील करोगे, ठाकान जादा महसूस होगा, इस वज़े से नीन्द भी उतनी ही जादा इसके लिए संकोच करने की जरुरत नहीं है, घबडाने की जरुरत नहीं है कि आप बिमार पड़ गये, कई बार सुबा उठने के बाद ही आपको बकाई शुरू हो जाएगी, पसीने आने शुरू हो जाएगे, ग्रणमी का मौसम है तो, उल्टियां जैसा महसूस होने लग फिर कुछ घंटों के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा, बैक टू फॉर्म हो जाओगे आप, जैसे पहले थे वैसे हो जाओगे, लेकिन बेट से उठने के बाद ये सारी प्रॉब्लम अचानक से शुरू हो जाती हैं, जिसे हम कहते हैं, मौर्निंग सीकिनेस होना, हेर ग्रो जाते वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब, कॉमेंट करते जाएं, धन्यवाद